बाड़मेर के बायतू में लगातार हो रही बारिश के चलते कवास में हाई अलर्ट घोषित कर दिया गया है। प्रशासन ने शनिवार को कवास को पूरी तरह से खाली करने के निर्देश जारी कर दिए। उधर कवास के व्यापारियों ने भी अपनी दुकानों से सामान निकालना शुरू कर दिया है। कवास के लोगों की नजरें रोहिली, भाखड़ा और लाखेताली की तरफ से आने वाले पानी पर रही है। कवास के लोग अपने रिश्तेदारों से पानी के बारे में खोज खबर करते रहे। एयरफोर्स स्टेशन उत्तरलाई एरिया से निकलने वाले पानी से आसपास के आबादी क्षेत्र में खतरा बढ़ गया है। उत्तरलाई और कवास के आसपास तालाब भरने से कस्बे में और खेतों में पानी का भराव हो गया है। खेतों में बोई हुई फसलें नष्ट होने के कगार पर हैं। इधर CEO M L Nehra, SDM Chetan Kumar Tripathi सहित अन्य अधिकारी कवास पहुंचे और हालात का जायजा लिया। तो ये खबर मिल रही है, लगातार प्रदेश के इलाकों में बरसात हो रही है। कवास में हाई अलर्ट घोषित कर दिया है। प्रशासन चौक चाक चौबंद है। घरों को खाली करने के निर्देश दिए गए हैं और कई गांव जलमग्न हो गए हैं। फिलहाल अभी एक दो दिन और लगातार बरसात होने की चेतावनी दी गई है। आपको बता दें कि 2006 के दरमियान भी कवास में बाढ़ आई थी और कई गांव जलमग्न हो गए थे, सैकड़ों पशुओं की मौत हुई थी। फिलहाल यही स्थिति कवास में आज भी बनी हुई है। कई गांव जलमग्न हो गए हैं, लोग परेशान हो रहे हैं, व्यापारी अपने दुकानों से सामान उन्होंने बाहर निकाल लिया है और गांव खाली करने की स्थिति बन गई है।